यह है आपका अपना चैनल my portal. साथियों, मूल्यांकन योजना सत्र 24-25 और ये निर्देश जारी हुए हैं rajyashikshakendra भोपाल, मध्य प्रदेश की ओर से और इस आदेश के तहत कक्षा एक से आठ तक संचालित समस्त कक्षाओं में किस तरह से मौखिक, लिखित और प्रोजेक्ट कार्यों के अंकों का विवरण किया गया है, क्या ब्लूप्रिंट होंगे, विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। तो आइए जानते हैं आदेश को कि किस तरह के निर्देश जारी किए गए हैं। आदेश में तीन स्तर बनाए गए हैं, मासिक मूल्यांकन कैसे होगा, अर्धवार्षिक मूल्यांकन कैसे होगा, वार्षिक मूल्यांकन कैसे होगा और उसके क्या अंक विभाजन किए गए हैं। किन किन कक्षाओं का किस किस तरह से और किस प्रकार का मूल्यांकन होगा वो भी आदेश में बहुत ही स्पष्ट परिलक्षित किया गया है। सबसे पहले हम जान लेते हैं मासिक मूल्यांकन। ये पत्र है rajyashikshakendra का चौदह छः का और पत्र क्रमांक है छब्बीस जीरो नौ। सतत व्यापक मूल्यांकन सत्र चौबीस पच्चीस हेतु कार्यकारिणी निर्देश। आगे लिखा हुआ है कि वर्ष 24-25 हेतु कक्षा एक से आठ हेतु सतत व्यापक मूल्यांकन संबंधी प्रमुख दिशा निर्देश निम्न अनुसार हैं। शुरुआत करते हैं मासिक मूल्यांकन से। मासिक मूल्यांकन को दो तरह से विभाजित किया गया है, कक्षा एक और दो के लिए अलग और कक्षा तीन से लेकर कक्षा आठ तक के लिए अलग। कक्षा एक और दो में आप सभी जानते हैं कि एफ एल एन आधारित शिक्षण कार्य किया जाता है, इसलिए इन कक्षाओं का मूल्यांकन पृथक से नहीं किया जाएगा। साप्ताहिक एवं आवधिक आकलन विषयवार निर्धारित योजना अनुसार किया जाएगा। बात कर लेते हैं कक्षा तीन आठ की। लिखा हुआ है कि कक्षावार सभी विषयों में मासिक मूल्यांकन निर्धारित प्रक्रिया अनुसार माह के अंतिम सप्ताह में शाला स्तर पर किया जाए। मासिक मूल्यांकन हेतु कक्षावार प्रत्येक विषय के लिए निर्धारित मासिक पाठ्यक्रम अनुसार 10-10 अंकों के लर्निंग आउटकम्स आधारित गुणवत्ता युक्त प्रश्न पत्र बनाया जाए। मूल्यांकन में मौखिक प्रश्नों को भी शामिल किया जाए। बिंदु क्रमांक चार में लिखा हुआ है कि वर्तमान अकादमिक सत्र में मासिक मूल्यांकन माह अगस्त, सितंबर, दिसंबर और जनवरी में लिए जाए। मासिक मूल्यांकन की उत्तर पुस्तिकाओं की जांच करते समय बच्चे की कॉपी में सही के निशान लगाकर केवल हस्ताक्षर ना करके उसकी त्रुटियों पर लाल पेन से गोला लगाकर सुधार भी किया जाए। त्रुटियों के बारे में बच्चों को व्यक्तिगत फीडबैक टीप देकर पुनः अभ्यास कराया जाए। अगले बिंदु में लिखा हुआ है कि मासिक मूल्यांकन संबंधी समस्त अभिलेख शाला स्तर पर कक्षा शिक्षक, विषय शिक्षक द्वारा संधारित किए जाएं। कक्षा तीन, चार और कक्षा छः, सात के छात्रों के मासिक मूल्यांकन के प्राप्तांकों के आधार पर ग्रेड निकालकर इसकी प्रविष्टि वार्षिक परीक्षा अभिलेख पत्रक एवं प्रगति पत्रक में भी की जाए।
मासिक मूल्यांकन का अंतिम बिंदु कुछ इस तरह से है कि उत्तर पुस्तिकाओं का विश्लेषण, लर्निंग गैप्स का चिन्हांकन और विशेष कक्षाएँ, इसमें क्या निर्देश हैं? विषय शिक्षकों द्वारा मासिक मूल्यांकन की उत्तर पुस्तिकाओं का प्रश्नवार एवं छात्रवार विश्लेषण कर लर्निंग गैप्स की पहचान की जाए एवं शाला स्तर पर विशेष शिक्षण की व्यवस्था कर अपेक्षित दक्षताएँ पूर्ण कराई जाए। ये तो थे मासिक मूल्यांकन के कुछ बिंदु और अब देख लेते हैं अर्धवार्षिक मूल्यांकन के लिए क्या निर्देश rajyashikshakendra द्वारा दिए गए हैं। पहला बिंदु, इसमें भी अर्धवार्षिक मूल्यांकन को दो भागों में विभाजित किया गया है, कक्षा एक और दो के लिए अलग और कक्षा तीन और चार के लिए अलग निर्देश यहाँ पर दिए गए हैं। कक्षा एक और दो के लिए शासकीय शालाओं में एफ एन आधारित आवधिक आकलन विषयवार योजनानुसार किया जाए, पृथक से अर्धवार्षिक मूल्यांकन नहीं किया जाए। और अब देख लेते हैं कक्षा तीन से आठ तक के लिए क्या निर्देश हैं। शासकीय शालाओं में अर्धवार्षिक मूल्यांकन का आयोजन rajyashikshakendra के द्वारा प्रदत्त प्रश्न पत्रों एवं निर्धारित समय सारणी अनुसार कराया जाए। अर्धवार्षिक मूल्यांकन नवंबर अंतिम सप्ताह में आयोजित किया जाना संभावित है। अर्धवार्षिक लिखित मूल्यांकन में प्रत्येक विषय हेतु पूर्णांक साठ अंक निर्धारित हैं। अगला बिंदु है कि अर्धवार्षिक मूल्यांकन में बच्चों की शत प्रतिशत उपस्थिति सुनिश्चित की जाए। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है और इसमें शिक्षक, पालक शिक्षक संघ के साथ साथ समुदाय का सहयोग भी बहुत आवश्यक है। और अब देख लेते हैं वार्षिक मूल्यांकन के लिए rajyashikshakendra के क्या निर्देश हैं। वार्षिक मूल्यांकन कक्षा एक, दो, तीन, चार, छः और सात, इसको भी तीन भागों में विभाजित किया गया है। कक्षा एक और दो के लिए अलग, तीन, चार और छः, सात के लिए अलग और कक्षा पाँच और आठ के अलग निर्देश दिए गए हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कक्षा एक और दो के क्या निर्देश हैं। कक्षा एक और दो में एफ एन आधारित आवधिक आकलन पूर्व प्रसारित निर्देश अनुसार किया जाए, पृथक से वार्षिक मूल्यांकन नहीं किया जाए। और अब देखते हैं शासकीय शालाओं में कक्षा तीन, चार, छः और सात के मुख्य विषयों के प्रश्न पत्र निर्धारित ब्लूप्रिंट के आधार पर R S K M P dot in परीक्षा Portal पर जनरेट कर जिलों से साझा किए जाएंगे। वार्षिक परीक्षा rajyashikshakendra द्वारा जारी समय सारणी अनुसार संपन्न कराई जाएगी, जिसके निर्देश यथा समय पृथक से जारी किए जाएंगे। बिंदु क्रमांक तीन, वार्षिक लिखित परीक्षा कक्षा तीन, चार और छः, सात हेतु अधिकतम अंक साठ एवं प्रोजेक्ट कार्य हेतु चालीस अंक निर्धारित रहेंगे। विषयवार विद्यार्थी द्वारा दो प्रोजेक्ट कार्य पूर्ण किए जाएंगे। प्रत्येक प्रोजेक्ट कार्य हेतु बीस अंक निर्धारित हैं, जिसका मूल्यांकन शाला स्तर पर किया जाएगा। वार्षिक लिखित परीक्षा एवं प्रोजेक्ट कार्य में छात्र को पृथक पृथक न्यूनतम तैंतीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य रहेगा। बिंदु क्रमांक पाँच में निर्देश दिया गया है कि वार्षिक परीक्षा फल विषयवार मासिक टेस्ट अधिकतम चालीस अंक का अधिभार दस अंक अर्धवार्षिक परीक्षा अधिकतम साठ अंक, अधिवार बीस अंक और लिखित परीक्षा अधिकतम साठ अंक के प्राप्त अंकों तथा प्रोजेक्ट कार्य अधिकतम चालीस अंक का अधिभार दस अंक को जोड़कर तैयार किया जाए एवं कुल योग के आधार पर विषयवार ग्रेड प्रदान किया जाए। अधिभार कैसे निकालेंगे इसको हम आपको अगली वीडियो में विस्तृत रूप से समझाएंगे। और अब हम देख लेते हैं वार्षिक मूल्यांकन कक्षा पाँच और आठ के निर्देश। राज्य द्वारा आयोजित वार्षिक लिखित परीक्षा कक्षा पाँच और आठ में शासकीय शालाओं, मान्यता प्राप्त समस्त अशासकीय शालाओं तथा अनुदान प्राप्त शालाओं एवं डाइस कोड प्राप्त मदरसों में अध्ययनरत विद्यार्थी सम्मिलित रहेंगे। लिखित परीक्षा फरवरी मार्च 2025 में संभावित है, जिसकी समय सारणी एवं निर्देश rajyashikshakendra द्वारा पृथक से जारी किए जाएंगे। वार्षिक लिखित परीक्षा में विषयवार अधिकतम अंक 60 एवं प्रोजेक्ट कार्य हेतु 20 अंक निर्धारित हैं। प्रत्येक विषय में विद्यार्थी द्वारा कोई दो प्रोजेक्ट कार्य पूर्ण किए जाएंगे। प्रत्येक प्रोजेक्ट हेतु 10 अंक निर्धारित हैं, जिसका मूल्यांकन शाला स्तर पर किया जाएगा एवं प्रोजेक्ट कार्य के प्राप्तांकों की प्रविष्टि परीक्षा PORTAL यानी आर एस के mp पर विद्यालय प्रमुख अथवा कक्षा शिक्षक द्वारा की जाएगी। बिंदु क्रमांक छः कुछ इस तरह से है कि वार्षिक परीक्षा कक्षा पाँच और आठ में विभिन्न घटकों का अधिभार निम्न अनुसार होगा। अर्धवार्षिक परीक्षा लिखित का अधिभार बीस अंक का, वार्षिक परीक्षा लिखित पूर्णांक साठ में से कुल प्राप्त अंक, वार्षिक परीक्षा प्रोजेक्ट कार्य और इसका अधिभार होगा बीस अंक का। आगे लिखा हुआ है कि वार्षिक लिखित परीक्षा यानी कि बाह्य मूल्यांकन एवं प्रोजेक्ट कार्य आंतरिक मूल्यांकन में पृथक पृथक न्यूनतम तैंतीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य है। कक्षा पाँच और आठ में प्रत्येक विषय के बाह्य एवं आंतरिक मूल्यांकन में न्यूनतम माहकारी अंक प्राप्त नहीं करने वाले परीक्षार्थियों को परीक्षाफल घोषणा के उपरांत अनुत्तीर्ण विषयों में अतिरिक्त शिक्षण प्रदान कर दो माह की कालावधि के भीतर पुनः परीक्षा का अवसर प्रदान किया जाएगा। पुनः परीक्षा में भी अनुत्तीर्ण परीक्षार्थियों को उसकी अध्ययनरत कक्षा में ही रोका जाएगा। सहशैक्षिक एवं व्यक्तिगत सामाजिक गुणों के मूल्यांकन के संबंध में भी निर्देश पूर्व में दिए गए थे। परीक्षा परिणाम अभिलेख पत्रक, समग्र प्रगति पत्रक और पालक शिक्षक संघ की बैठक के भी निर्देश पत्र में दिए गए हैं और ये पत्र हमें प्राप्त हुआ है संचालक महोदय का rajyashikshakendra भोपाल की ओर से। उम्मीद है आप समस्त कक्षाओं के सत्र चौबीस पच्चीस के परीक्षा संबंधी निर्देश, परीक्षा संबंधी कार्य योजना को जान गए होंगे। फिर भी कुछ मन में डाउट रहता है तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखिए। पत्र को आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।